हेलो, तो कैसे हैं आप लोग? मुझे ये जानकर बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि आप हमारे वीडियो को इतना ज़्यादा प्यार देते हैं, इतना सपोर्ट करते हैं और इतना लाइक करते हैं। और मैं आप लोगों के अक्सर कमेंट को पढ़ती रहती हूँ और उससे मोटिवेट होती हूँ और मोटिवेट होकर आपके लिए वीडियो बनाती हूँ। और यही वजह है कि ये भी वीडियो मैं आपके कमेंट से मोटिवेट होकर ही बनाई हूँ, ठीक है। तो आज हम लोग Psychology का एक इंटरेस्टिंग सा टॉपिक पढ़ेंगे जिसका नाम है अनुक्रिया प्रक्रम यानी कि Response Mechanism. ये जो टॉपिक है ये ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ Psychology वाले स्टूडेंट के लिए ही है, ये कोई भी इंसान आसानी से जान सकता है, पढ़ सकता है, ठीक है। तो चलिए समझते हैं Response Mechanism यानी कि अनुक्रिया प्रक्रम क्या है। अनुक्रिया प्रक्रम यानी कि Response Mechanism वह है जिसके अंतर्गत हम इंसान के व्यवहार एवं अनुक्रिया यानी कि प्रतिक्रिया के बारे में स्टडी करते हैं, अध्ययन करते हैं, उसे हम अनुक्रिया प्रक्रम यानी कि Response Mechanism कहते हैं। यानी कि मैं किसी के साथ कैसे व्यवहार कर रही हूँ, मान लीजिए मैं किसी को खुश करने के लिए उसको कुछ बोल रही हूँ, उससे कुछ बातें कर रही हूँ, उसको खुश करने के लिए मैं कुछ बोल रही हूँ, तो वो इंसान क्या रिस्पॉन्स दे रहा है, वो इंसान किस तरह का रिप्लाईमेंट मुझ पे दे रहा है, ये उस पर डिपेंड करता है। जैसे कि मान लीजिए उस इंसान को मैं खुश करने के लिए कुछ बोली तो वो इंसान रिस्पॉन्स दे सकता है, अलग-अलग तरीके से रिस्पॉन्स दे सकता है। वो इंसान उस हमारे व्यवहार से वो खुश भी हो सकता है और हो सकता है कि वो हंसने लगे, या फिर वो इंसान जो हमारी बातों को सुन रहा है वो हमारी बातों को सुनकर क्या पता उसे कुछ किसी और की याद आ जाए और उसको याद आने से उसके आंख में आंसू आ जाए। तो अलग-अलग इंसान जो होता है ना, अलग-अलग व्यवहार करता है, अलग-अलग रिस्पॉन्स देता है। आप अगर किसी को कंकड़ मारेंगे तो ज़रूरी नहीं है कि वो इंसान आपको कंकड़ का जवाब कंकड़ से ही देगा, वो इंसान आपको कंकड़ का जवाब पत्थर से भी दे सकता है, ईंट से भी दे सकता है। वो डिपेंड करता है उस इंसान पर। वो आपको कंकड़ का जवाब कंकड़ से ना देकर ये भी इस तरह से भी रिस्पॉन्स दे सकता है कि वो आपको जाने दे, छोड़ दे, ठीक है, आ, वो बर्दाश्त कर ले, या फिर वो ये भी कर सकता है कि गुस्सा होकर आपको दो चार गालियाँ सुना दे। अलग-अलग इंसान अलग-अलग व्यवहार करता है। इन सभी व्यवहारों और प्रतिक्रियाओं यानी कि रिस्पॉन्स को, रिप्लाईमेंट को समझने, जिसके अंतर्गत हम समझते हैं ना, उसे ही हम बोलते हैं Response Mechanism. जैसे कि कुछ पेरेंट्स ऐसे होते हैं, पेरेंट्स मतलब माता-पिता, कुछ माता-पिता ऐसे होते हैं जो अपने बच्चों की छोटी-छोटी गलतियों पर उसको डांटते हैं, फटकारते हैं, छोटी-छोटी गलतियों पर उसको पीटते हैं। और कुछ पेरेंट्स ऐस-, ऐसे होते हैं, कुछ माता-पिता ऐसे होते हैं जो अपने बच्चों की गलतियों पर डांटते नहीं हैं, उसको समझाते हैं कि बेटा ऐसे नहीं होता है, ऐसे होता है। और कुछ पेरेंट्स ऐसे होते हैं जो अपने बच्चों को गाली दे देते हैं। लगभग ऐसे कम देखे जाते हैं, लेकिन कुछ पेरेंट्स होते हैं। तो अलग-अलग इंसान अलग-अलग व्यवहार करता है। और मज़े की बात तब होती है जब कोई इंसान दूसरे इंसान को थप्पड़ मारता है, बहुत ही धमाकेदार।
तो उस समय वो इंसान उससे भी जोरदार, उससे भी धमाकेदार उसको थप्पड़ मारता है ना, उस वक्त का मोमेंट, उस वक्त का सिचुएशन ही बहुत ज़्यादा मज़ेदार होता है। और ज़रूरी नहीं कि वो इंसान थप्पड़ का जवाब थप्पड़ से ही दे, वो उसे ये दुआ देकर भी जाने दे जाने दे सकता है कि जाओ आज तुमने मुझे मारा, कल तुम्हें कोई इससे भी ज़ोरदार थप्पड़ मारेगा। इस तरह भी कहकर वो उसे जाने दे सकता है। या फिर कोई को, वहाँ पर कोई और होगा तो वो इस तरह से भी रिस्पॉन्स दे सकता है कि वो सिर्फ गुस्सा हो और दो चार गालियाँ दे दे। या फिर कोई इंसान होगा तो वो गांधी जी की तरह होगा कि एक गाल पर थप्पड़ खा लिया तो दूसरा भी गाल आगे कर दो। तो अलग अलग इंसान अलग अलग तरीके से रिस्पॉन्स देता है, अलग अलग से प्रतिक्रिया देता है, रिप्लाईमेंट देता है। और ये प्रतिक्रिया क्यों देता है, ये रिस्पॉन्स क्यों देता है, कैसे देता है, और ये रिस्पॉन्स को देने में, इस ये रिस्पॉन्स को करने में कौन कौन से शरीर में अंग शामिल होते हैं, उन सभी के बारे में स्टडी करना ही क्या कहलाता है, अनुक्रिया प्रक्रम यानी कि Response Mechanism. समझ में आया यहाँ तक? अब आगे बढ़ते हैं। अनुक्रिया प्रक्रम को तीन भागों में बांटा गया है और इन तीन भागों इन तीन भागों में आ, इन सभी भागों में अलग अलग अंगों को रखा गया है जो कि रिस्पॉन्स के लिए ज़िम्मेदार होते हैं। ये जितने भी अंग तीन भागों में रखा गया है ना, यही अंग होते हैं जो अलग अलग प्रतिक्रिया, अलग अलग व्यवहार के लिए ज़िम्मेदार होते हैं। और जब आप इनको डीपली अच्छे तरीके से पढ़ जाएंगे ना, पढ़ लेंगे ना, तो आपको पता चल जाएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि कौन सी प्रतिक्रिया, कौन सी प्रतिक्रिया, कौन से रिप्लाईमेंट के लिए कोई भी इंसान आ, आ, किस अंग से वो रिप्लाईमेंट देता है, किस अंग से वो रिप्लाईमेंट देता है, किस अंग से वो रिस्पॉन्स देता है। ठीक है, तो इसको आप समझ जाएंगे। तो पहला जो है भाग वो है संग्राहक यानी कि Receptor. Receptor किसे कहते हैं? Receptor मतलब रिसीव करने वाला। बाहर में कौन कौन सी घटनाएं हो रही है, कौन कौन सी घटनाएं हो रही है और आपके खुद के शरीर को छोड़कर बाहर में कौन कौन सी घटनाएं हो रही है, क्या क्या हो रहा है, इन सभी का ज्ञान रिसीव करना ही करने वाले अंग को ही क्या कहते हैं, Receptor कहते हैं। ठीक है, बाहर में कौन कौन सी घटनाएं हो रही है, इन सभी ज्ञान को रिसीव करना और माइंड तक भेजना, इस जिस अंग का काम होता है उसे क्या बोलते हैं, Receptor बोलते हैं। समझ में आया? और इसमें होता है आँख, कान, नाक, जीभ, त्वचा, पांच। आँख के आँख के द्वारा आप लोग देख लेते हैं कि कौन क्या कर रहा है, कान के हेल्प से आप लोग सुन लेते हैं कौन मेरी बुराई बात कर रहा है, कौन मेरी बड़ाई सॉरी बड़ाई कर रहा है, इस तरह सुन लेते हैं। अगर कोई किसी का बड़ाई करता है ना तो उससे बहुत ज़्यादा खुशी होती है उस इंसान को सुनकर कि अरे मेरी बड़ाई हो रही है, भले ही वो दिखाता नहीं है। ठीक है, तो कान से आप लोग सुन लेते हैं, नाक से आप लोग सूंघ लेते हैं और जीभ से आप लोग टेस्ट कर लेते हैं, त्वचा से फील कर लिया जाता है कि वातावरण में गर्मी है कि ठंडी है कि बारिश हो रहा है, त्वचा से फील कर लिया जाता है। या फिर कोई मारता है ना त्वचा पर पीट देता है एक छड़ी, तो भी त्वचा को मालूम चल जाता है और त्वचा इंफॉर्मेशन भेज देता है माइंड को। तो यही आँख, कान, नाक, जीभ, त्वचा, यही पांच ऐसे अंग हैं जो कि बाहर कौन-कौन सी घटनाएं हो रही है इसका हमें ज्ञान देता है। इसके अलावा और कोई अंग नहीं है जो बाहर में क्या हो रहा है इसका ज्ञान दे। बताइए, आँख, नाक, कान, जीभ और त्वचा के अलावा और कोई अंग आपके शरीर में दिखता है जो कि बाहर क्या हो रहा है इसका ज्ञान दे? नहीं ना। यही सिर्फ ऐसे पांच अंग होते हैं जो हमें बाहरी वातावरण में कौन-कौन सी घटनाएं हो रही हैं इसका हमें ज्ञान देते हैं और इसीलिए इन्हें कहते हैं रिसेप्टर्स। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। प्रभावक, ठीक है, प्रभावक को इंग्लिश में बोलते हैं इफेक्टर्स। अब देखिए इफेक्टर किसे कहते हैं। इफेक्टर मतलब प्रभाव दिखाने वाले अंग। आप संग्राहक द्वारा यानी कि Receptor द्वारा बाहर की घटनाओं को रिसीव कर लिए, अब उस रिसीव करने के बाद उस पर क्या प्रभाव दिखाना है, क्या इफेक्ट डालना है, ये काम करने के लिए अंग बनाए गए हैं जिसे बोला जाता है इफेक्टर। जैसे कि मांसपेशियां और ग्रंथियां। आपके चमड़े पर, सॉरी, आपके त्वचा पर कोई मार देता है, मान लीजिए छड़ी से पीट देता है, तो वहाँ की चमड़ी लाल हो जाती है, मांसपेशियों में सूजन आ जाता है, दर्द आता, दर्द आ जाता है। क्यों? कोई मारा आपके त्वचा पर तो आपको मार दिया, ठीक है, वहाँ का चमड़ा इंफॉर्मेशन भेज दिया आपके माइंड को कि कोई मारा है, ठीक है। अब माइंड रिस्पॉन्स देता है और इफेक्ट डालने के लिए बोलता है वहाँ के मांसपेशियों को, और इसी के वजह से वहाँ की मांसपेशियाँ लाल हो जाती है, वहाँ की चमड़े लाल हो जाते हैं और मांसपेशियों में सूजन आ जाती है और वहाँ का चमड़ा दर्द करने लगता है। तो इफेक्टर्स वैसे अंग होते हैं जो कि प्रभाव दिखाते हैं जो भी आप बाहरी वातावरण से रिसीव किए हैं ज्ञान को। ठीक है, आगे बढ़े। तीसरा है तंत्रिका तंत्र यानी कि nervous system. तंत्रिका तंत्र को स्नायु संस्थान भी बोला जाता है। ठीक है, तो इंग्लिश में लेकिन इसको एक ही नाम दिया गया है nervous system. हिंदी में भले ही दो तीन नाम है लेकिन इंग्लिश में nervous system. ये जो तंत्रिका तंत्र है यानी कि nervous system है, ये तीनों में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसका बहुत ज़्यादा महत्व है, क्योंकि nervous system ही हमारे पूरे बॉडी को कंट्रोल करता है। और इसमें जो मेन भाग होता है ना वो हम लोगों का ब्रेन होता है यानी कि दिमाग। तंत्रिका तंत्र द्वारा ही हमारी पूरी बॉडी कंट्रोल होती है और एक तरह से इन दोनों को जोड़ने का भी काम करता है तंत्रिका तंत्र। संग्राहक यानी कि Receptor, मान लीजिए कोई घटना को बाहर जो भी घटनाएं हुई उसको रिसीव किया, अब रिसीव करने के बाद माइंड तक भेजने के लिए, दिमाग तक भेजने के लिए कोई एजेंट चाहिए ना जो कि इंफॉर्मेशन माइंड तक लेकर जाए। मान लीजिए पैर में चींटी चल रही है तो पैर पे चींटी चल रही है, ये ये इंफॉर्मेशन चमड़ा को मालूम है, लेकिन वो भेजेगा किस तरह माइंड तक? तो वहन करने के लिए, ट्रांसफ़र करने के लिए कोई एजेंट चाहिए ना, तो वो एजेंट होता है तंत्रिका तंत्र। ठीक है, और तंत्रिका तंत्र इंफॉर्मेशन को रिसीव भी करता है और फिर माइंड जो इंफॉर्मेशन भेजता है उसको लेकर भी जाता है। ले जाने और ले आने का काम कौन करता है? तंत्रिका तंत्र। और तंत्रिका तंत्र यानी कि nervous system जो होता है वो तंत्रिका कोशिका से मिलकर बना होता है। किससे? तंत्रिका कोशिका से। तंत्रिका कोशिका को इंग्लिश में बोलते हैं neuron, ठीक है। तंत्रिका कोशिका से मिलकर बना होता है। तंत्रिका कोशिका का जाल ही क्या कहलाता है? तंत्रिका तंत्र। हमारे शरीर में पूरे तंत्रिका कोशिका का जाल बिछा होता है। पहले तंत्रिका यानी कि neuron का स्ट्रक्चर देखिए कैसा होता है। neuron का जो स्ट्रक्चर होता है ना वो कुछ इस तरीके से होता है तंत्रिका कोशिका का। ये इसको आप आँखों से नहीं देख सकते, इसको लेंस से देखना पड़ता है। कुछ इस तरीके से होता है, ठीक है। यहाँ से रेसा रेसा की तरह निकला रहता है, कुछ इस तरीके से होता है तंत्रिका तन, तंत्रिका कोशिका यानी कि neuron की स्ट्रक्चर यानी कि संरचना। आप लोग गूगल पर भी देख सकते हैं, दिखाता है। आप लोग सर्च करेंगे ना स्ट्रक्चर ऑफ neuron तो आ जाएगा। तो इसमें जो होता है ना, ये होता है, इसको बोलते हैं डेंड्राइट। ये जो रेसे रेसे की तरह निकला है इसको क्या बोलते हैं? ये रेसे रेसे जो निकले हैं इसको बोलते हैं डेंड्राइट, ठीक है। और ये जो पीछे वाला भाग होता है, पीछे वाले भाग से जो ये रेसे रेसे निकले रहते हैं इसको बोला जाता है एंड ब्रश। क्या बोला जाता है? एंड ब्रश, ठीक है। और ये बीच वाला भाग होता है न्यूक्लियस, केंद्रक। ये इसके बारे में हम लोग डीपली जानेंगे, पहले सुनिए। ये जो तंत्रिका कोशिका होता है ना, ये एक तंत्रिका कोशिका है, ये बहुत छोटे छोटे होते हैं और इसी तरह बहुत सारे तंत्रिका कोशिका एक साथ जुड़कर हमारे शरीर में पूरे बॉडी में जाल की तरह बिछे होते हैं और वही जाल को बोला जाता है तंत्रिका तंत्र यानी कि nervous system. एक neuron यानी कि एक तंत्रिका कोशिका दूसरे neuron के, मान लीजिए यहाँ पर दूसरा neuron बना दे रही हूँ, चलिए ये दूसरा neuron हो गया, ठीक है। एक तंत्रिका कोशिका दूसरे neuron के, एक neuron का जो एंड ब्रश होता है वो दूसरे neuron के डेंड्राइट से, ये डेंड्राइट्स है ना, इसको डेंड्राइट्स बोलते हैं, ठीक है। तो एक पहले neuron का जो एंड ब्रश होता है उससे दूसरा neuron का डेंड्राइट्स जुड़ जाता है और फिर तीसरे दूसरे neuron के डेंड्राइट सॉरी एंड ब्रश से तीसरा neuron का डेंड्राइट जुड़ता है, फिर तीसरे वाले एंड तीसरे वाले neuron के एंड ब्रश से चौथा वाला डेंड्राइट जुड़ता है। इस तरह जुड़ जुड़ कर पूरे शरीर में जाल बिछे होते हैं। हमारे हाथों से लेकर पैरों से लेकर ये सारी चारों तरफ इस तंत्रिका कोशिका का जाल बिछा होता है और ये जा ये सारे चीज़, ये जितने भी तंत्रिका कोशिका होते हैं ना, ये सारे आकर माइंड में ज्वाइंट होते हैं। और इसी तंत्रिका कोशिका हमारे हाथ से लेकर पैर तक जो बिछे रहते हैं जाल, इसी के द्वारा ही कोई भी इंफॉर्मेशन ट्रांसफ़र होता है। जैसे कि आपके पैर पर कोई चींटी चल रही है तो वहाँ अब हमारे चारों, हमारे शरीर में चारों तरफ क्या बिछा है, तंत्रिका कोशिका का जाल, यानी कि nervous system, ठीक है। तो हमारे पैर पर चींटी चल रही है तो हमें कैसे मालूम चलता है, वहाँ पर तंत्रिका कोशिका वहाँ पर स्थित है। तो वहाँ जो चींटी चलती है ना, तो वहाँ की तंत्रिका कोशिका उससे दूसरी तंत्रिका कोशिका जुड़ी है, फिर उससे तीसरी, चौथी, इस तरह करके तंत्रिका कोशिका का जाल बिछा है ना। तो हर तंत्रिका कोशिका एक दूसरे से जुड़ा रहता है। तो जब पैर पर चींटी चलती है तो तंत्रिका कोशिका से ही वो इंफॉर्मेशन ट्रांसफ़र होता है और हमारे माइंड तक आता है, तब हमें मालूम चलता है कि हाँ पैर पर चींटी चल रही है कोई, ठीक है। तो ये तंत्रिका तं, तंत्रिका कोशिका का जाल ही nervous system यानी कि तंत्रिका तंत्र कहलाता है, ठीक है। और nervous system के बारे में और भी डीपली हम लोग जानेंगे नेक्स्ट वीडियो में। देखिए संग्राहक यानी कि Effector सॉरी Receptor के बारे में भी आप लोग नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे कि आँख की स्ट्रक्चर कैसी है, आँख से हम लोग कैसे देख पाते हैं, कान का स्ट्रक्चर कैसा है, सॉरी नाक का स्ट्रक्चर कैसा है, कैसे हम लोग किसी चीज़ को सूंघ पाते हैं, कान के बारे में जानेंगे, जीभ, त्वचा, इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग जानेंगे। Effector में मांसपेशियों के बारे में जानेंगे, ग्रंथि यानी कि ग्लैंड के बारे में जानेंगे, ठीक है। और तंत्रिका तंत्र के बारे में, सारी चीज़ों के बारे में डीपली जानेंगे, ठीक है। अगर आप यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो लीजिए। हाँ, और एक और बात मुझे याद आ गई, पिछले वीडियो में मैं बोली थी कि भूत प्रेत या चुड़ैल ये सारी चीज़ें नहीं होती, तो कुछ लोगों के कमेंट आए थे कि भूत प्रेत या चुड़ैल सच में होता है। आप ही लोग बताइए, क्या सच में भूत प्रेत या चुड़ैल को आप लोग देखे हैं? चुड़ैल को देखे हैं कि लंबे बालों वाली या उल्टा पैर वाली? ऐसा रियल में होता नहीं है, ठीक है। ये मन का भ्रम होता है, भ्रम। कोई इंसान दो तीन सेकंड के लिए डर गया ना तो वही भूत है। भूत एक नाम दे दिया गया है। इंसान का माइंड उसी तरह सोचता है, इंसान का दिमाग उसी तरह सोचता है जिस तरह वो इंसान सोचने पर मजबूर करता है। जब हम लोग बच्चे थे तो हम लोग आसमान में जो बादल होते हैं ना, उनको एक दूसरे के साथ जोड़ जोड़ कर कभी घर बना देते थे, कभी घोड़ा बना देते थे, कभी घोड़े के ऊपर इंसान को बैठा देते थे। तो ये माइंड का खेल होता है। आप जिस तरह माइंड को चलाएंगे उसी तरह आपका माइंड काम करेगा, ठीक है। तो आप सोच लेते हैं कि हाँ भूत है, इसीलिए आप जिधर भी देखेंगे ना, आपको कोई सामान वहाँ पर रखा भी रहेगा ना तो वो भूत ही दिखाई देगा। अगर किसी इंसान को बोल दिया जाए कि वहाँ से मत जाना, वहाँ पर भूत है, तो वो इंसान जब भी, भी वहाँ से गुजरेगा ना तो वो डर के साथ गुजरेगा कि वो इंसान बोला था कि यहाँ पर भूत है। और वहाँ से जब भी, भी गुजरेगा और कोई आवाज़ सुनाई देगी ना तो उसको लगेगा कि हाँ भूत था, और जाकर चारों तरफ हल्ला कर देगा।
चारों चारों तरफ शोर मचा देगा कि मैंने भूत देखा। रियल में भूत वूत कुछ नहीं होता, ये डर होता है मन और आपका भ्रम होता है। अगर किसी इंसान से पूछा जाए कि क्या तुमने भूत देखा था, तो बोलता है हाँ देखा था। तो कहाँ देखा था? तो बोलता है कहा कि मेरे चाचा देखे थे। तो चाचा से जाकर पूछो तो चाचा बोलते हैं मैं अपनी माँ से सुना था। माँ से माँ से जाकर पूछो तो दादी से, दादी से पूछो तो नानी से। इसका कोई जड़ नहीं मिल पाता है। डर ही भूत है, ये आप लोग ध्यान में रखिएगा। जिस दिन आप डर गए उस दिन आपको भूत दिखेगा पक्का, ठीक है। तो डरिए मत। आप लोग साइकोलॉजी के स्टूडेंट हैं, साइकोलॉजी के स्टूडेंट भूत प्रेत पर विश्वास करे ये शोभा नहीं देता है, ठीक है। तो साइकोलॉजी के स्टूडेंट है, भूत प्रेत पर ये विश्वास नहीं कीजिए, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आप लोगों को समझ में आ रहा है जो भी मैं पढ़ा रही हूँ तो हमें कमेंट कर कर बताते रहिए, मैं आप लोगों के अक्सर कमेंट को पढ़ती ही रहती हूँ। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।